हेलो स्टुडेंट्स वेलकॉम नमस्कार सश्रिकार एक वरी फिर मैं तोडे नाल तोड़ा हिद अब इलाशी शर्मा बहुत सारे वीडियोज ने मेरे इस चैनल जान करे हिद ते एक वरी फिर तोडे हिद लई इस चैनल बहुत इंपॉर्टन टॉपिक आज मैं शेर करन जारें वीडियो दे विच यह दिस रिगादि अप्रिशिशन जिसनु पंजाबी दे विच किसावच हिंदी दे विच हाराश केंदे ने ते आज यह सिगल करांगी देप्रिशिन दा मेनिंग फीचर्श चॉस इन ब इस तो इलावा पूरे डिवाइस ता जड़ा भी तुसी यूज करो देखन देले ते नाली खोर भी जेकर इयरफॉन जा हैड़फॉन यूज किते जान बेस्ट हैं तुसी मैं बेस्ट है लेक्सिमम कॉंटेंट देविचों प्राप करोगे आओ देखिए आज दे कॉंटेंट दे बारे लेट्स लर्न अबाउट डेप्रिशेशन और माई चैनल जान करें सब तो पहला आज गल कर दें डेप्रिशेशन की चीज़ है डेप्रिशेशन नों जेकर सी शब्दांच ब अउसिज अफ टाइम ऑपसी लेंस और फाल इन मार्किट प्राइस इस सारे कारणा करके डेप्रिशेशन हुंदी है पर डेप्रिशेशन हुंदी की है डेप्रिशेशन जिसनों पंजाबी किसावट कहन देने बिसनस दी फिक्स एससे देवीच जो लगातार गिरावट दने कमी आंदी क्यों है जब उस फिक्स ऐसर जी में मशिनरी होगी बेल्डी होगी जब उसी यूज कर देयां ता यूज करनाल उदेच टूट पज हूंदी रहनी है कस्दी रहनी हो मशीन या कोई भी फिक्स ऐस एक्सिडेंटल कॉसी हो सकते समय दे वीतन देनाल मॉडल पु नहीं होगी अपर चलन होगी लोग का ना हुनों देविच परोसा नहीं रहा आइटम देविच नमी टेक्नीक आगी होर बहुत सारे कारना करके फिक्स ऐसर्स दी मार्किट वैल्यू देविच गिरावट आ जान दी उस आनवाली गिरावट नो ही असी डैप्रिशेशन कहने क्लियर हो गया त्यान रख्यों इस गाल नूँ फिक्स ऐसर्स के डियान ने देविच तो नूँ पाती है जि में मशिनरी है कोई वीकल है ट्रक कार बेल्डिंग क्लिया बट फिक्स ऐसर्स दी याद रख्यों लैंड नो इंक्लूड नहीं कर दे क्योंकि जरनली के ट्रेंड है कि लैंड दी वैल्यू ता ज्यादा तर वादी है ज्यादा दरीके है कंवेंशन है उस तो बाद डेप्रिशेशन नूँ जेकर सी शब्दांच बनन दी होर कोशिश करिए इन अकाउंटिंग टर्म्स डेप्रिशेशन किया है डेप्रिशेशन इस डिफाइंड एज रिड डेप्रिशेशन नूँ जेकर परिवाशित करिए एस ती कोस्ते वीच सिस्टेमेटिक टांग देना लगातार होन वाली हो गिरावट है उनों तक होन वाली गिरावट है जात्तक उस एस्टी वैल्यू जा लगबग तुछ नहीं हो जान्दी बहुत कट नहीं रह जान्दी एक्षेशन देखांपल विजमें मैं तोनों दसियां सी पहला बेल्डिंग फार्नीचर ऑफिस एक्यूपमेंट मशिनरी लैंड इस दा ओनली एक्सेप्चन विच कांट भी डेप्रिशेट एज वैल्यू अफ लैंड अप्रिशेट विच टांग जमीन दी जड़ी कीमत है दोरतेवादी एक कन्वेंशन है बाकी लैंड नों चड़गे बाकी तोनों में दसे आरेंगे ए सारी हां फिक्स एसेट्स ने ते फिक्स एसेट्स दे हिसाफ दे विच देखिए कि कौजिस ओफ डेप्रिशेशन की ने जो मैं तुसी देख रहे हूं इस पिक्चर दे विच लगातार एक बिजनस दी कोई कार है वी जाला जोडी वेल्यू लगातारा में डॉन न क्यों हुन दिया ने डेप्रिशेशन क्यों दिया विए रेंटी आरण करके उनों वरतन करके उस टूट पाज करके खराब हो सकदी Yannay डिक के डिस्ट्रक्षन कोई पूरी तरह बरवाद हो जो बहुत हाद तक हो दा पार्ट बिल्कुल डिस्ट्रॉइड हो जे अब सवले सेंस जिन्हों केंदेने अव विश्वाश लोकां दा हुनुस टिकनॉलोजी देवीच विश्वाश ना रहे क्योंकि उदे अल्टरनेटीव यूजिज मार्केट चे ब क्यारे क्योंकि कोल माइन जने पत्रोलियों वेल्स ने जितेे पेत्रोल वेल्स ने पेत्रोल डे खूर टेल दे उनना दे विच defend by nature. उनना दा सवाव वे हो जाए उनना आइटम्स दा कि उससे कमी आजान दिया पार्सेज ओफ टाइम समय देवी तंदेराल मॉडल पुराना हो गया तावी ये सारे कारण ने तो इस तो इलावा भी हो सकते ने जिस दे कारण फिक्स एसर दी वैल्यू दे विच ग्रेजुवल ये जिन्हों आसी कारण है लगातार गिरावटा अंदी नीड ओफ चार्जिंग डैप्रिशेशन ठीका गिरावटा अंदी है फिर सानू अकाउंट से विचे नू दिखान दी जरूरत क्यों पयागी जेकरस ये जानना चाने है कि जो सी प्रड़क्शन प्रसेस कीता है उदी असल लागत की नहीं है जो सी कोस्ट ओप्रड़क्शन कर दे हो दा मतलब कला रॉ मटेरियल नी हुन्दा कच्छा माल उस मेटेरियल नू फाइनल प्रड़क्शन बतल ली मिशीन ना भी था वरतिया जा रही है ते उन्हादी वेल्यू भी लगा तरकाट रही है इस करके सही माहिने देविच कोस्ट ओप्रडक्शन कैल्कुलेट करन देली डेप्रिशेशन नू चार्ज करन दिखान दी जुरूरत पहन दी है जो समझधार बिजनसमेन ने जदो जिनी जनी डेप्रिशेशन हों दिया ओनने ही पैसा ऐसा परवीजन एज रजरव इक पासे रजरव रख ला में तांकि जिस दिन वो एसेशन नो रिप्लेस करिए नमी कोई मशिनरी परचेज करिए नमी बल्डिंग बनाईए तां साड़े कोई सफिशेंट फंड होगे उस फंड नो प्रवाइड करन दे लेवी डेप्रिशेशन नो चार्ज करन दी ज़रूरत है तांकि उस दिन एकदम पैसेदा आरेंज करना मुश्किल हो ज़ए तो रड्यूस टेक्स लाइविल्टी जेकर बिजनस दे वीचे फिक्स एसेस लगा तर कट रही आने ता नेचर दिखामागे ऐसे डेप्रिशेशन टू प्रेजेंट टू प्रेजेशन ओफ दा बिजनस नैचरली जो तो सारी चीजना सी फेक्शल दिखामागे ता बिजनस दी एक्च्छल परीशन सानू शो होएगी जिकर आसी फिक्स एस दिया वैलियूस नो रिडूस करके नहीं दिख जो करांगे यह सारे कारण ने जिस करके डेप्रिशेशन दिखानी जरूरी है इन अकाउंटिंग और रिकॉर्डिंग पॉइंट ओफ यू टू नेक्स्ट वान मेथड जो प्रोवाइडिंग डेप्रिशेशन तो रिजन करी ले दसी है डेप्रिशेशन दे अल्मोस्ट तो उसकी नाम देख रहे हूं अनुटी मेथड डेप्रिशेशन फंड मेथड इंशॉरेंस पॉलसी मेथड रिवैलुएशन मेथड डेप्लिशन मेथड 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 यह थे आठ ने अल्मुस्ट दस जा ग्यारा मेथड ने टाइम दे नाल जिस तरह दी जुरूर अल्वी रिलेटड है बहुत सारे मेथड डेप्रिशेशन नुट प्रवाइड करने बट साधे कॉंटेंट नुट जिस लेवल ते सी कर रहे हैं उसी दो ही मेथड कर रहे हैं वन इस दा फिक्स्ट इंस्टालमेंट मेथड सेक्ड मायन दा डिवनिशिंग बैलन्स मेथड की की ने है डेप्रिशेशन नुट दिखान दे विदिया की ने आओ इना वरे गल करें पर फिक्स्ट इंस्टालमेंट मेथड जा स्ट्रेट लाइन मेथड जी दो गल करिये तिन नाम में फिक्स्ट इंस्टालमेंट मेथड भी कहन देने नू स्ट्रेट लाइन मेथड भी कहन दाइफ ओफ दा एश्रीज एस्टीमेटर पहला ताँ उस एस्टीमेटर लाइफ कर दी जान दीए कि पन साल चल लेगी दस साल चल लेगी का अंदाजा हों दैङ It is written off equally in all layers, जिननी Ashes है उन्हों हर साल दे विचो दी value नू ब्राबर बनना नहीं, मालो Ashes 10 लख दी है, 10 साल चलेगी, एदा मनलो हर साल Ashes दा हिसा 1 लखा गया, ता इस ट्रंग दे नाल हर साल, जिसतरा ही ओ एक साल वितेगा, एक पिरियड खतम होएगा, ता उन्ही value दी reduce होज जेगी, the amount of depreciation is such that the book value of asset is reduced to zero at the end of purposeful life of asset, इस ट्रंग देनल depreciation दिखाई जान दी है, जे चार्ज कीती जान दी है, फिक्स इंस आलमेर मेथर्ड के लगबग ओधी value जद ओधी life खतम होएगा, उस asset दी ओजीरो होजे, amount is calculated by dividing the cost of assets, less estimated value by number of years the assets will be used, ये तो उन्हों में formula है आग कर दे की मेंने, जिन्नी ओधी cost है, उदे वीच ओधी scrap value minus कीती जान दी है, ते ओधी जिन्नी life होंदी estimated के 5 साल रहनी है, 10 साल life asset शल नहीं है, किन्ने साल ओधी life है, उन्हें साला देना डिवाइड कर देने, उन्होंने दे वीच हाया के ऐधी cost की चीज है asset ते इस तो इलाव scrap value की होंदी है, एदे वारे तो अड़ेनल गाल करते हैं, वीडियो दे इस हिससे भी चीजागी है, ते कुछ बड़ी या important करना, residual value या इन्हों scrap value की होंदी है, इगा सोचो कोई asset जड़ी आज परचेज कीती है, आसी सोचने हैं कि 10 साल ओधी life है, 10 साल ओधी value 0 नहीं होंदी लिजे करा से उन्हों कबार्च भी वेची है, scrap भी सिल करते हैं, उस scrap value नूँ जो उस time होएगी 10 साल ओधी आज एस्टीमेशन लगा रहे हैं, उन्हों सी residual value या scrap value केंदे हैं, clear हो गया, एक expected value होंदी है, कि जड़ों asset नूँ असी वेचांगे at the end of the life of asset, ता expected any value सानों मिलेग कि उन्हों residual value और scrap value केंदे हैं, useful life ना मतलब होंदा है, estimated time period of asset, asset किन्ने एक साल चल लोगी, होदा एक estimation होदा है, 5 साल, 10 साल, होदा life span किन्ने, समझ लागया, जिस दिन उस assets नो dispose of करांगे, खतम करांगे, ता हो किन्ने एक साल चल लेगी, that is useful life of an asset, rate of depreciation की या percentage of useful life, that is consumed in a single accounting period rate of depreciation दा मनलों, प्रतिश्यत की सावट किन्नी होएगी, yes, ये दे विच साफ है, के percentage दा ओ हिस्सा, जिड़ा एक साल दे विच यूज होजेगा, उस machine दा, एक single accounting year दे विच, जिन्नी ओधी life है, मनलों ओधी life 10 साल है, ता एक साल च उस asset दा किन्ने percent यूज होजेगा, that is rate of depreciation इक गलतियान रख्यो, cost of fix assets जोदो गल करांगे, ता उदे विच कली purchase शामिल नहीं होंदी किसी किन्नेच purchase कीती सी, उदे वारे बड़ा important है, cost of fix assets include purchase price, carries and installation charges, carries मतलों नो carry करके, business तक लेके आनदा, उस fix assets नो carry दा खर्च, carries दा खर्च है, ओवी add होंदा है, installation charges होंदे ने, उस fix assets नो business install करांते, लगांते, कोई खर्च है, machine आई, उन्होंसी जोदो install करवाया था, installation charges देने पे, ओवी cost of fix assets दा part होंदा है, ते आन रख्यों जोदो आसी fix assets cost दी cost दी गल करांगे, ते fix assets, दे उते fix installment method, या straight line method, ते original cost method देना, depreciation की में कर देने, that is the formula, cost दे विच्चों दी residual value और scrap value minus कर देने, ते ओधे विच्चों, जिन्नी value आगी minus कर देने, ते ओधे विच्चों, जिन्नी value आगी minus कर देने, उन्हों ओधी useful life, या ओधी जिनना life span है, उन्हों divide कर देने, मालो कोई machine tie लग दी सी, 2 लग पंजाह हजार दी, ते सानू पता लगया कि 5 साल वदो जनल ड्वाइड करता आगी, एक्जामपल देखते हैं, स्पोजा manufacturing company पर्चेजा machinery for 10 lakh, मालो एक manufacturing company यांने एक machine खरीद ली, नो 10 lakh, जस्ट 1 lakh, एक लग दी machine पर्चेज की थी, ते useful life machine दी है 10 साल, residual value जा सक्रैप value 10 साल वाधी 20,000, वावो 10 साल वाधी 20,000 सक्रैप चे विखजेगी, एक estimation सी, उन्हें annual depreciation expenses की होने के, हर साल किन्नी depreciation होएगी, fixed installment method दे विच, जिन्नी ओधी cost सी, ओधे विचे ओधी scrap value minus करती, 80,000 आगी, एक लक्ष जो दो 20,000 scrap value minus केती, ओधी estimator life 10 सी, 10 multiplied करता, हर साल 8,000 depreciation charge केती जाएगी, एक गलत्या अंगल सुनो हुन, fixed installment method, इस method दे विच, एक वरी जिन्नी depreciation calculate कर लने है, हर साल उन्हें ही depreciation दिखाई जान दी है, same amount of depreciation is going to show in this method, इही कारण है दा fixed installment, जा straight line method, जा original cost method है, original cost दे एक वरी जिन्नी depreciation आगी, उन्हें सी हर साली दिखाणा एक सिद्धी line दे रूपच, मलो इते इस question दे विच जिमेते दे थे 8,000 depreciation आई, तो हर साल उस machine दे विच, 8,000 असी minus करदांगे, ताहीं दा नाम fixed installment method है, बारवर depreciation चेंज नहीं होंदी, fixed installment method दे, समझ लगया, तेरी जर्रल एंट्री देखिए होंदी, जर्रल एंट्री जदो कोई asset purchase करदे हैं, सारा नों बता है machinery account debit, मलो असी मैं उपर assume किता है, जर्रल एंट्री फोर प्रवाइडिंग depreciation fixed asset, मलो साठी fixed asset machinery है, machinery building कुछ भी हो सकते हैं, मलो machinery है, जर्रों आसी asset purchase करदे हैं, सारा नों बता है entry की होंदी है machinery account debit to cash या bank, cash नाल payment लगी त्यादा cash, bank नाल लगी त्यादा bank, मलो आसी एक मल लगी त्यादा कि बैंक शो कर रहे हैं जर्थो depreciation charge करदे हैं, depreciation एक को loss होंदे है, सारे profit दे, loss दे वीचों सा नों पता है जड़े loss ने और debit होंदे ने, ते जिननी depreciation charge करांगे उननी machinery value reduce हो जान दिया, cuts हो जान दिया, ताहीं जोदो machinery purchase केती है, machinery debit होई, जोदो उस ते depreciation charge केती है, machinery credit होगी, depreciation account debit to machinery, ते हर साल जिननी depreciation charge केती जान दिया प्रसीजर है accounting ते आन रत्तियो, same depreciation profit and loss account नों transfer हो जाने, because it's loss, transfer जोदो कर दे हैं, किसे भी account नों, जो debit होगी credit कर देने, जो credit होगी debit कर देने, depreciation account debit सी, असी नों transfer करना है profit and loss नों, ते एंट्री की वनगी profit and loss account debit to depreciation, दूसरा देखो profit and loss debit क्यों होया, क्योंगी loss है, जे depreciation profit होँदा, ता profit and loss account credit होना सी, पर हैगा ता loss ही, इक गलते आन रखो, हर machinery जो तो एक वरी purchase करती, जिस साल purchase करनी है, जड़ी पहली entry आसी सिर्फ ओधिन शो करते हैं, यह वाली entry, बाकि आ दोनों entries में थे show भी किता है, each year हर साल दिखानी आने, depreciation प्रवाइड भी करनी है, जिननी depreciation है profit and loss नों transfer भी होएगी, जे machinery बेच दे हैं जदो, sale करती, when assets sold जा machinery sold, bank account debit to machinery account, जे उस नों बेच दे profit हो रहें, ता यह transaction हों दिए, asset जा machinery account debit to profit and loss account, जे loss हो रहे है, sale दे हुपते, मलों जदो बेच ची, सानु पता से योदी सग्राइब वैल्यों पंजास जार होएगी, मलों एस्टिमेटर, जो बेच गी 70,000, then there is profit, जे 30,000 जे कीतां loss, ता यह उस हालत जी entries ने, जेकर जो दो machine नो at the end of the life of machine और fixed asset, sale किता जाना है, profit होवे ता machinery account debit to profit and loss, loss होवे ता profit and loss account debit to machinery account, clear हो गया भी, उनक एग्जाम्पल आपपा खोर देते हैं, अब trader bought machinery on 1st April, 2014, 1,25,000, whose useful life has been estimated 5 years, इक लख 25,000 अर्दी machinery purchase कीती, पांस साल ओधी estimated life है, after the expiring of useful life, ओधी life तों बाद, scrap value relies 25,000, जेड़ा वदा कबाड है, scrap है, उस तों 25,000 मिलेगा, estimated है कि 5 साल बाद इना मिल जेगा, machinery account बनाने, depreciation account त्यार करने, केड़ा method लगाने, with fixed installment method, for 5 years, 5 साल ना बनाने, books are closed on 31st March every year, हर साल 31st March नो books close हो रही आने, यह दे वीच डेट बड़ी important है, 1st April 2014 नो machine खरीद दी है, 5 साल अर्दा सी account त्यार करने, पहला depreciation देखो, जी में फॉर्मुला देस है, cost minus scrap or residual value, divided by life of assets, cost होदी सी इकलाख 25,000 जी में questions देती भी है, उस चोदी scrap value 25,000 माइनस करती, 1 lakh आगया, estimated life होदी, किनी सी life of assets, 5 साल दिती भी सी questions, कि 5 साल होदी estimated life है, ता 1 lakh नो जो तो 5,000 डवाइड की था, 20,000 depreciation आगी, क्योंकि fixed installment method है, इस करके आज़ी हर साल fixed 20,000 depreciation ही शोग करांगे, समय लगया fixed installment method, 20,000 की में आया, clear हो गया, आँ हुन अपका account बनाईए, सब तो पहला machinery account आडे सामने बने गया machinery account, जदो machinery purchase कीती, machinery account debit to bank के entry है, ता machinery account debit ते आनना सोचो, machinery account दी debit side ते 2 bank आगया, 1 lakh 25,000, by depreciation, क्योंकि जदो depreciation चार्ज कर दे आगया, depreciation account debit to machinery, missionary account बना रहे हैं सी, ता machinery account credit होया, ता machinery account दी credit side ते by depreciation आगया, depreciation हर साल असी वीजार शोग करनी है थे, वीजार शोग करती, फिर देखो, 1st April नूँ machine purchase कीती सी, 2014 अंच, 31 March 2015 नूँ साल दा end होने, ता साल दे end च, financial year दा end हो रहे हैं 31 March नूँ, असी उदा balance कर दांगे, by balance carry down, 1 लग 5,000 रह गया, टोटल कीता, 1 लग 25,000, जी में आम laser count दी असी posting कर दें, होँ में posting करनी है, same balance अगे असी, एक April नूँ brought down कर लिया, इथे carry down होन brought down, 2015, एक April to balance brought down, 1 लग 5,000 अगया गया, होन क्योंकि fixed installment method है, हर साल असी, 2016 अच भी, by depreciation, 20% depreciation दिखाती, फिर, असी उस्तो बाद, एक पंदरा अदे वीच बैलंस brought down किता, क्योंकि एक April तो लेके, next year 2016 तक दा, इयर है त्यान रखे, इस करके, साल चेंजने, एधर 15,000, एधर 16,000 करके, 81 March 2016 नूँ अधा balance कर दें, 85,000 आगया, सेम बैलंस असी brought down किता, क्योंकि पांसलादा अकाउंट त्यार करने, फिर, असी, कती मर्च 2017 नूँ फेड depreciation दिखाई, fixed installment method ज़ीजार, इधर balance कर दें, कती मर्च नू 65,000 आगया, दोनों साइट अधर बैलंसिंग करके, 65,000 फेड अगे लेके आई, इसी, 2017 ज़ीजार, फिर अप्रन फेड़ एपर लनो, two balance brown, 65,000 आगे लेके लेके लेकेड अधर, fixed installment method ज़ीजार, अधर सेम दाया, लर्च नूँ फेड डपरिशेशन दिखाई, है वी हिजार च ते उस्तों बाद ओहों जड़ी एसिट है ओधी स्क्रैप वैल्यू जड़ी सी पच्ची हिजार सी तब पच्ची हिजार दे विच्चा सी उनूं कैश बाई कैश अकाउंट पच्ची हिजार च वेच था पंताली हिजार दी एसिट सी मशिनरी अकाउंट पच्ची हिजार च वेच थी वीजार डेपरीशिशन ते आनल सुचो की कोई बैलंस बचया जीरो बैलंस हो गया जी जीरो एदा मनला अकाउंट टोटली क्लोज हो गया जे इथे चाके ते आनल जेदा मैं प्रॉफिट लॉस अची बट इसे ना प्रॉफिट हो रहा ना लॉस हो रहा असी की किता पंताली हिजार जड़ा दो जड़ार अठारां फस्ट रैपराल नू बैलंस सी ब्रॉड डॉन किता डैप्रिशिशन चो किती 20,000 स्क्रैप वैल्यों नू सेल किता है कैश दे वीच पच्ची हिजार च दोनों साइट दे अकाउंट मिलेंगे that is the close of machinery अकाउंट इस त्रंग दे नाल fixed asset दा अकाउंट बांद है चाहे machinery या building है ते हुन गाला आगी depreciation अकाउंट दे वीच क्या आन्या समझो इस गाल नू जदो भी depreciation हों दिया एंट्री की हों दिया depreciation अकाउंट ड़ावी तो machinery ज डेबिट कीता गया ताँ डेबिट साइट ते टू machinery आ गया 31st मार्च नू एवी त्यान रख्यों डियर स्टूडेंट्स depreciation हमेशा at the end of year चार्ज हों दिया हुन एक कप्रेल 2014 तो शुरू होया सी बट एड़ा एंड को में 2015 31st मार्च नू टू machinery account 20,000 सारा दस सारा जिननी भी depreciation है वो transfer कीन होगी by profit and loss same amount by profit and loss 20,000 इस करके थे कोई balancing ही नहीं आया सानों total लगान दी भी जरूरत नहीं सिद्यां दो लाइना मारी आएदा मतलों कि होगा account close हो गया एक साल ना फिर दूसरे साल फिर वीजार depreciation चार्ज गीती same टांग देना टू machinery account इस जनल एंट्री दे अक जाते आन रख्यो उस तो बाद machinery account फिर तीसरे साल दीजिए तो depreciation चार्ज किती है इस जनल एंट्री दे अनुसार depreciation अकाउंट डैविट टू मिशिचेशन डैविट यह दा डैविट साइट दे टू मिशिनरी आ गया फिर डैप्रिशेशन असी profit and loss लोस ट्रांसफर करते है इस जनल एंट्री दे अनुसार profit and loss अकाउंट डैविट टू डैप्रिशेशन ता अपने आप सोच वे थे by profit and loss 20,000 इसे तरह तीसरे साल ते इसे तरह चोथे साल ते फिर पंजमें साल असी depreciation दिखाने है तू मिशिनरी करके इस जनल एंट्री दे अनुसार ते सारी depreciation ही अस साल अकाउंट बंद हो जाएगा यह पांच साला दा depreciation अकाउंट बन गया जिमें पहला मिशिनरी काउंट बनाया सी यह fix installment method तरह student दूसरा method depreciation दा है नेक्स येर कटे होए मुलते होते हैं जिननी भी depreciation हो चार्ज हो ची उस तो next ये फिर कटे होए मुलते इही काऊरना भी तो नाम तो यह वेल्यू method, written down value method की है, written down value method is a depreciation technique, depreciation the calculation the technique है, that applies a constant rate of depreciation, rate मेंने percentage, 10%, 15%, हर साल जो भी constant इक स्थीर प्रसेंटे सोगा, बट किस्ते होगा, cost ये नहीं, to the net book value of asset each year, ए बहुत important issue है, वे नूँ पकड़ लेओ उत्थे उन कोस्ट सी जो कोस्टे पहली वर रही आ गया हर साल दिखाना है इत्थे जो एसेट दी वैल्यू नेट रह जेगी नेट बुक वैल्यू हर साल जो रह जेगी डेप्रिशिशन काटान तो बाद जो बैल्यू रह जेगी ओसेटे विक्स्ट परेंड इट ब्रशेशन चार्ज करेंज़ की जाएगी डेप्रिशन हिस चार्ज इच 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 ईयर आटव फिक्स परेंड फिक्स होगाई दो नेट बुक वैल्यू से कवारी आगी जो पहले साल दी depreciation कटाई ता net book value कट गी फिर उस ते depreciation charge करांगे 10-15% जो भी questions दे accordingly होएगी the value of assets goes on diminishing every year हर साल इस करके asset दी value diminished होंदी रहेगी कट दी रहेगी depreciation करके ते depreciation is charged on that declined value ते depreciation हर साल उस कटे होए मुलदे होते चार्ज किती जान दी है अगे question कारते हैं सानु clear हो जेगा एदे विच depreciation की में charge किती है फिर छोड़ी इज़ांपल देखे कल दा depreciation let cost of assets on 1-1-2013 with rupees 1 lakh मालो assets cost 1 lakhs depreciation is charged at 10% with a diminishing value method diminishing मैंने कट दी हुई value method देना दस परसेंट depreciation चार्ज करनी है calculate depreciation 4 year चार सलांदी कल ली depreciation calculate करो पहला पास सिखिए depreciation कर दे दी के लिया है cost of asset 1-1-2013 नो 13 सी है जा आप इन्हों 12 कर दाने यस इस इसना कर देन्हों 12 यस 2012 cost of asset किन्होंसी 1 lakh उस्तों बाद इदे दस परसेंट depreciation जोदो 1 lakh ते 10 परसेंट depreciation चार्ज किती किन्हीं रहागी किन्हीं होई 10,000 जोदों आसी 10,000 चों 10 एक लक्चों 10,000 माइनस किते depreciation दे तां अगले साल दी स्टार्टिंग उधी return-down value जा book value के नहीं रहागी कट्या होया मूल जड़ी net book value रहागी depreciation कटा ही 90,000 हुन डियर स्टुडेंट बास एही फर्क है जे ये समझ लागया है method clear है हुन असी depreciation fixed installment method दी तरह हर सल 10,000 नहीं दिखा मागी जो हे कट्या होया मूल है return-down value है diminishing value है ये दे ते 10% charge करांगे 90,000 ते 10% calculate किती दूसरे साल दी depreciation 9,000 होगी return-down value फिर कटगी कटगी ना value क्योंगी depreciation 81,000 रहागी हुन थर्ड येर दे वीचा सी 81,000 ते 10% calculate करांगे 8,100 आगी फिर return-down value फिर कटगी 2,900 फिर चोथे साल फिर 72,900 चोथे साल असी 72,900 ते depreciation calculate करांगे same 10% fix rate of depreciation है rate fix है बट इन्हों calculate जिस्ते करने वो value लगाता है reduce हो रही है cut रही है cut दे होए मुल दे होते depreciation charge किती जारी ये acid दे यही कारण है था नाम diminishing value method है cut दे होए मुल वाली विदी ता चोथे साल जड़ी depreciation 72,900 आगी ये method depreciation calculate करनदा आओ ए complete question कर दे है जल इना machinery is purchased on 1st January 2008 मल एक machine purchase कीतिया सी 2008 नूँ with 90,000 नभे हजार दी से रुपे 6,000 are spent for carries and 4,000 spent on installation of machinery ये नमी चीज है उस machine नूँ लेके आनते carries करनते 6000 ब्या खर्च होया 4000 उस machine नूँ लगानते इंस्टाल करनते mechanics नूँ देना विया depreciation ही charge at 10% with return down value method और diminishing value method ही कोई गालों दी है 31 December नूँ असी depreciation charge करनी है हर सार दियो स्टुएंट आओ गाल करे सब तो बैला machine purchase किती missionary account debit two bank हुंता समझ लगा होगा two bank का आएगा yes समझ लगी गाल स्टुएंट स्ट्यानमात समझे नूँ तांकी साठी दिमार्च पक्या बैठ सके सानू सारे नूँ पता है जिच जनल एंट्रीज दा टंग ता सेम है डैप्रीश मिशिनरी पर्चेज करनी है डैप्रीशेशन चार्ट करनी है डैप्रीशेशन जीननी भी होगी हर सल प्रॉफिट लोस अकाउंट में भी जानी है वह सेम है जो मैं जीननी चार्ट करना टंग बदल गया बस और कुछ भी नहीं सब तो बहला मिशिनरी पर्चेज किती मिशिनरी पर्चेज किती ता मिशिनरी काउंट डैवी टू बैंक होंदा है टू बैंक का गया 90,000 इग माहें दस है कोस ता मतलब सिर्फ पर्चेज प्राइस नहीं हुंद बल्चे ょने कोड़े विचब लेके आं ते जो दे कैरी ज खर्चेन गयर्च नेंटालेशन थे खर्चरों वह फिसके मेंूरा बिलता ह्यू बैंक हुंद देने 2 willingness काउंट क कॉष्ट कोस्ट हो 90,000 नहीं वन्लैक है त्यान रख्यो ऐउट आध हुंदेने भिच हुन असी depreciation फर्स्ट इयर है दो जार अट थर्टी फर्स दिसंबर नो depreciation कड़ांगे वन लैक ते 10 परसेंट वन लैक ते 10 परसेंट जो कैल्कुलेट किती तैन थाउजेंड आ गया बाइड डैप्रीशेंड तैन थाउजेंड फिर आसी बैलंस कड़े आए था डैबिट यह एंट्री यह था बैलंस के ना बन गया नबे हजार बाइब बैलंस करीड डाउन 90,000 दोनों साइट दे वन लैक किता एह होगी बैलंस सेम बैलंस दूसरे साल फर्स जनवरी नों साल दे स्टार्ट देविच असी ब्रॉट डाउन कर लिया तू बैलंस ब्रॉट डाउन 90, फिर उसे तरह हुन डैप्रिशेशन चार्ज करनी है क्योंकि डमनीशिंग वैल्यू मैं थाड़ा हुन असी 90,000 दे 10% कल्गूलेट करांगी जड़ा है डिमनीशिंग वैल्यू एक कट या है रडा मूल है जो नब्य हजार ते 10% कल्गूलेट की था बाइब डैप्रिशेशन 9,000 आ गया फिर 31 दिसंबर नो ते आनल बैलंस साल दे शुरू च लेके आणदेने आगे ते डैप्रिशेशन साल दे एंड च शो करी दिया अकाउंट दे वीच क्योंकि सारा साल लंग चुक्या होंदा है फिर इकसा आई होई है वोधी वैल्यू आ दिया बैलंस के ना बाज हुन फिर क्योंकि डिमनीशिंग वैल्यू है असी 81,000 ते डैप्रिशेशन चार्ज करांगे 10 परसेंट जदो कैल्कुलेट किती 81,000 आगी है वाली 8,100 बाई डैप्रिशेशन अकाउंट 8,100 ते बाकी बैलंस कैल्कुलेट कर लिया बाई बैलंस करी डाउंट 72,900 उन्हें तिन सालां दा अकाउंट बनानू के है इते लिखना के नहीं है तेन सालां दी अपा लिख सकते है रिटन डाउन वैल्या इच ये ईर फॉर त्री ये जे चार साल नहीं तरहां है इस तरह है अकाउंट बंदा है गांटिने एक हिंए औरुछ टाउन डाउन वेल्यू मेथड़ है तो अकाउट एक है कि में बनेगा सेम तो थो डाउड़े सामने डेपरिशीश नगों सब्तो पहला पहले साल जिन्हीं डेपरिशेशेट किती सी और ट्रांसफ़र डेपरिशीशिन आनों मतहितना डेपरिशे कोई बैलंस नहीं है खतम पहला साल कंपलीट दूसरा साल फिर डैप्रिशेशन चार्ज गिती 9000 आई सी टूब मशिनरी 9000 जिननी डैप्रिशेशन आई ओही सारी प्रॉफिट एंड लॉस नू ट्रांसफर करते हों देने जी में फिक्स्ट इन स्राडवेंड मैथट समझाया स यह सी नाएं ठाउजं किती भाआ ब्रॉफिट एंड लॉस दोनाओ से दा आइंठाज तीस्रे साल फिर कटीव संपर नों सी डैप्रिशेशं चार्ज कितीए डैप्रॉफिशेशन अकाउं डैवी 2 मशिनरी two 2 Mppmm Achy Key that is a complete question complete numerical question as students a diminishing value method clear हो गया so students I think the whole concept is clear lengthy ज़रूर लग रहे बट बहुत कुछ है कोई टॉपिक दे जैसी गल कीती है आज दी जे रिकैसुलेशन करिए depreciation की है क्यों charge कीती जान दी है क्यों show करनी बेंदी है कुछ basic contents कीते फिर दे methods कीते ते आज दो methods नूँ details समझा ते नालो दे numerical questions भी कीते बहुत सारी होर वीडियोज भी इस तो बाद चैनल ते ने numerical question detail दे वीच कले कले मैथन ना related typical problems होर भी आन गिया चैनल दे होते होते तां students इस वीडियो दे जिस content नूँ clear ने उसे से द्वारा जाओ उते देखो दे जेकर फेर भी कोई concept clear ने नीचे comment box जाके content नूँ permanently अपने दिमाग जे मिठाओ thank you very much छाएम QईPN